हेलो दोस्तों, The Ultimate Sports में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के एपिसोड में हम बात करेंगे कि इंडियन टीम को टेस्ट स्टेटस कैसे मिला, इंडिया के पहले कप्तान कौन थे और पहले के ज़माने में कप्तानी करने के लिए क्या पैसे देने पड़ते थे। ये सब जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और ये वीडियो एंड तक देखें। दोस्तों अगर आपने महेंद्र सिंह धोनी की बायोग्राफी एम एस धोनी देखी होगी तो आपको पता चल गया होगा कि जब माही मारता था तब सब लोग माही को देखने आते थे और सब लोग ये बोलते थे माही मार रहा है, माही मार रहा है। वैसे ही दोस्तों ये भी सच है कि जब इंडिया के पहले कप्तान ck nayudu मारा करते थे तब सब लोग स्टेडियम में खींचे चले आते थे और सब लोग ये कहते थे नायडू मार रहा है, नायडू मार रहा है। जी हाँ दोस्तों, इंडिया के पहले कप्तान थे कर्नल ck nayudu. ये माना जाता है कि ck nayudu इतना मारते थे, इतने छक्के मारते थे कि लोग हैरान रह जाते थे। ck nayudu ने अपना पहला घरेलू मैच 1916 में खेला था। उस समय रणजी ट्रॉफी नहीं हुआ करता था, उस समय पांच टीमों के बीच सीरीज हुआ करता था या फिर चार टीमों के बीच सीरीज हुआ करता था। उस समय जो इंडिया में टीम्स थी, जो घरेलू टीम्स थी, वो धर्म के आधार पे बटी हुई थी, जैसे कि हिंदूज, मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस, पारसीज, सिख्स, इन सबको मिला के पांच या छह टीमें बनती थी। दोस्तों वैसे तो ck nayudu को धर्म के आधार पे बटी हुई जो टीमें थी उनमें खेलना पसंद नहीं था, पर दोस्तों अगर आपको क्रिकेट खेलना है तो इन टीमों से ही खेलना पड़ेगा। तो दोस्तों ck nayudu ने हिंदूज की टीम को ज्वाइन कर लिया। ck nayudu इतना मारा करते थे, इतना मारा करते थे कि दोस्तों वो प्योर एंटरटेनर थे। जब भी ck nayudu बैटिंग करने आते थे तो स्टेडियम के बाहर भीड़ लग जाती थी, यहाँ तक कि पेड़ों पे चढ़ के भी लोग ck nayudu को देखते थे। एक बार इंग्लैंड की एमसीसी की टीम भारत आई, कुल मिला के 26 मैच खेलने। भारत की हर एक घरेलू टीम से एमसीसी ने खेलने का फैसला किया और उसमें से एक मैच था हिंदूज के खिलाफ मुंबई में। उस समय एमसीसी की जो टीम थी वो धाकड़ टीम थी, उसको सबसे बेहतरीन टीम माना जाता था। और दोस्तों हिंदूज के खिलाफ जब मुंबई में खेल रही थी तब दोस्तों हिंदूज की तरफ से खेल रहे थे ck nayudu. ck nayudu ने उस मैच में 11 छक्के और 14 चौके लगा के 116 रनों की पारी खेली और दोस्तों एमसीसी के खिलाड़ियों के धागे खोल दिए। दोस्तों उस समय हेलमेट भी नहीं हुआ करता था, बैट भी आज की तरह उतने मजबूत नहीं थे और दोस्तों बाउंड्री भी बहुत बड़ी होती थी, करीब करीब 95 फीट की बाउंड्री हुआ करती थी, आजकल की तरह नहीं 60 या 75 फीट की। पर दोस्तों ck nayudu इससे भी दूर मारा करते थे। ck nayudu 95 फीट की बाउंड्री से भी 15 फीट और दूर छक्के मारते थे। दोस्तों ये बात भी फेमस है कि जो लोग पेड़ पे चढ़ के मैच देखा करते थे वो चिल्लाते थे कि ck nayudu हमें मत मारना, ck nayudu हमें मत मारना। इसके काफ़ी सारे कार्टून्स भी बने हैं, पेंटिंग्स भी बनी हैं।
एक और कहानी बहुत फेमस है, एमसीसी के खिलाफ उसी मैच में ck nayudu ने इतना लंबा छक्का मारा था कि मुंबई का क्लॉक टावर टूट गया था। दोस्तों, ck nayudu के इसी परफॉर्मेंस की बदौलत एमसीसी के खिलाफ इतना बढ़िया खेला था ck nayudu ने कि एमसीसी ने ये बोल दिया था पूरे इंटरनेशनल क्रिकेट में कि अब इंडिया की टीम इंटरनेशनल में डेब्यू करने के लिए तैयार है। अब इंडिया की टीम में भी ऐसे ऐसे खिलाड़ी हैं जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हैं और इंटरनेशनल मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। दोस्तों, ck nayudu के उसी परफॉर्मेंस की वजह से इंडिया की टीम को टेस्ट स्टेटस मिला था। ck nayudu के शानदार परफॉर्मेंस को देखते हुए world cricket ने यह फैसला किया कि इंडिया को टेस्ट मैच खेलने का मौका देना चाहिए और दोस्तों तब हुआ गठन बीसीसीआई का और दोस्तों पटियाला के महाराज बीसीसीआई के हेड बने। उस समय दोस्तों जो महाराजा या फिर नवाब हुआ करते थे वही लोग ऊंचे पद लिया करते थे, भले वो किसी टीम के कैप्टन हो या फिर किसी खेल के अधिकारी। दोस्तों अब फैसला हुआ कि 1932 में इंडिया अपना पहला टेस्ट मैच खेलेगी इंग्लैंड में जाके और दोस्तों इंडिया टीम में शुरू हुआ कैप्टन बनने की होड़ कि कौन कैप्टन बनेगा, कौन इंडिया का पहला कैप्टन बनेगा। जो भी महाराजा या नवाब इंडिया का पहला कैप्टन बनता उसकी शान और ज़्यादा बढ़ जाती। दोस्तों इंडिया का पहला कैप्टन बनने की रेस में दो लोग सबसे आगे थे, महाराजा ऑफ पटियाला और महाराजा ऑफ विजयनगर। दोनों ही बहुत अमीर थे और दोनों ही खूब पैसा लुटा रहे थे। जहां पे महाराजा ऑफ विजयनगर ने ऐलान किया कि वो इंडिया के टूर के लिए चालीस हजार रुपए देंगे और पूरा टूर स्पॉन्सर कर देंगे। वही दोस्तों महाराजा ऑफ पटियाला ने सोचा कि विजयनगर के महाराज ने जब इतना पैसा दे दिया तो मैं इससे ज़्यादा पैसा दूंगा। उन्होंने पचास हजार रुपए का ऐलान किया कि वो कैप्टन बनेंगे तो वो टूर तो स्पॉन्सर करेंगे ही, साथ में प्रैक्टिस करने के लिए भी जगह देंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों एक होड़ सी लग गई, एक रेस लग गई कि जो सबसे ज़्यादा पैसा देगा वो इंडिया की टीम का कैप्टन बनेगा। उसके बाद दोस्तों ये पता लगा कि इंडिया का ये टूर आठ महीने का होने वाला है। आठ महीने तक इंडिया की ये टीम इंग्लैंड में ही रहने वाली है। इसके बाद दोस्तों महाराजा ऑफ पटियाला और महाराजा ऑफ विजयनगर दोनों ने ही इस टूर में जाने से इनकार कर दिया, क्योंकि आठ महीने तक ये दोनों राजा ही अपनी रियासत से दूर नहीं रह सकते थे। अब शुरू हुआ कि जब ये दोनों पावरफुल महाराज कैप्टन नहीं बनेंगे तो अब कैप्टन कौन बनेगा। इसके बाद कई सारे महाराजा आगे आए कैप्टन बनने के लिए, जिसमें सबसे आगे थे पोरबंदर के महाराज और नवाब पतौदी पहले, यानी कि मंसूर अली खान पतौदी के पिताजी। पर दोस्तों पोरबंदर के महाराजा को इंडिया के पहले टेस्ट मैच का कैप्टन बना दिया गया, इसलिए नहीं कि पोरबंदर के महाराज बहुत अच्छा खेलते थे, बल्कि इसलिए क्योंकि वो महाराज थे और वो स्पॉन्सर कर रहे थे।
पर दोस्तों जब प्रैक्टिस मैचेस खेले गए तो पोरबंदर के महाराज और बाकी जितने भी महाराज थे टीम में वो सब लोग फेल हुए, बिल्कुल खेल नहीं पा रहे थे और ck nayudu अपने पूरे रंग में थे। तो लोग कहने लगे कि पोरबंदर के महाराज के पास जितने रोल्स रॉयस है उससे कम उनके रन्स है। इतनी बेइज्जती के बाद पोरबंदर के महाराज ने फैसला किया कि वो इस टूर में नहीं जाएंगे, नहीं खेलेंगे वो मैच। और उनके बॉयकॉट के बाद ck nayudu को इंडियन टीम का कैप्टन बना दिया गया। पर दोस्तों इंडियन खिलाड़ियों को महाराजाओं के गुलाम बनने की इतनी आदत हो गई थी कि वो लोग विरोध पे उतर आए कि कोई महाराजा क्यों नहीं है भारत का कप्तान। अगर कोई महाराजा भारत का कप्तान नहीं बनेगा तो वो लोग पूरी इंडियन टीम इस टूर में नहीं जाएगी। उन्होंने महाराजा ऑफ पटियाला को फ़ोन किया जो उस समय बीसीसीआई के चीफ थे। उनको फ़ोन करके कहा कि ck nayudu हमें कैप्टन नहीं चाहिए, हमें कैप्टन कोई महाराजा ही चाहिए। पर दोस्तों महाराजा ऑफ पटियाला को ये पता था कि इंडियन टीम के लिए सबसे सही खिलाड़ी और सही कप्तान ck nayudu ही है। तो उन्होंने इंडिया के सारे खिलाड़ियों से कहा कि जो इसका विरोध करेगा, ck nayudu का विरोध करेगा, वो इसके बाद कभी भी इंडिया के लिए नहीं खेल पाएगा। इसके बाद सारे खिलाड़ी डर गए और ck nayudu के अंडर खेलने के लिए मान गए। ck nayudu के कप्तानी में 25 जून 1932 को इंडिया ने अपना पहला टेस्ट मैच खेला। इंडिया वो मैच हार गई, पर दोस्तों इंडिया ने शानदार परफॉर्मेंस किया और सबको ये बता दिया कि इंडिया अब क्रिकेट में आ चुकी है दुनिया से लड़ने के लिए। दोस्तों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कोइंसिडेंस भी है, 25 जून 1932 को इंडिया ने अपना पहला टेस्ट मैच खेला और 25 जून 1983 को ही इंडिया ने अपना पहला वर्ल्ड कप जीता था। इसके बाद दोस्तों ck nayudu 62 साल तक क्रिकेट खेले। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, 62 साल तक वो क्रिकेट खेले और उनका अंदाज आखिरी मैच तक भी आक्रामक ही था। दोस्तों हम ये उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो और ये कहानी बहुत पसंद आई होगी और ऐसे क्रिकेट से जुड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।